श्वेता, देखिए ये सोच की बात आ जाती है, यहाँ पर कंडीशंस बहुत अलहदा है। ये शायद वाहिद विकेट है इस वक्त दुनिया में जहां पर आपको यहाँ का गेंद भी चढ़ जाता है। आपने देखा ना जिम्बाब्वे ने 130 डिफेंड किए हैं। सो सोच बदल जाती है। जो अभी आप बात कर रही थी मदन जी के साथ, ऋषभ पंत एक आउटसाइड कैंडिडेट रहेंगे लेकिन एक स्पिनर की जगह हो सकता है। ये तो रिस्क वाली बात है ना। तो सुनील गावस्कर साहब कहते हैं कि आप एक काम कीजिए, आप एक अतिरिक्त बैट्समैन खिला लीजिए, मैं भी अक्षर पटेल की जगह, वो कहते हैं दीपक हुडा को खिला लीजिए क्योंकि हार्दिक तो बॉल डाल ही रहे हैं। यहाँ पर आप एक स्पिनर कम के साथ आ सकते हैं। एट the same time मेरा ये मानना है कि इंडिया को अगर पंट लेना है, अगर रिस्क लेना है, आप ऋषभ पंत को खिला लीजिए एज बैट्समैन, मे भी आप अक्षर पटेल को ड्रॉप कर सकते हैं और आप 5 गेंदबाज हैं तो 5 के साथ ही, आपके पास कोई और होगा नहीं। सो ये रिस्क वाली बात है कि दीपक हुडा, ऋषभ पंत, पर यहां पर आपको डेफिनेटली इन कंडीशंस के लिहाज से बैटिंग को थोड़ा मजबूत करना होगा।
लेकिन कॉम्बिनेशन छेड़ेंगे रोहित।
आप 31-4 आउट हुए थे पहले मैच में, ये ना भूलें। सेकेंडली मैं नेट्स में कल देख रहा था कि रोहित का वो स्ट्रगल चल रहा है। उन्होंने पिछले मैच में 50 बनाए, खुद उन्होंने कहा कि मैं बहुत ज्यादा टच में नहीं था, मैं स्क्रैची था। सो आप उस तरह की सूरत हाल नहीं चाहेंगे कि जहां पर आपके फिर 15-2 आउट हो जाए। हल्की हल्की बूंदें ऊपर से गिर रही थी। आपने ऋषभ पंत की बात की, श्वेता है स्टूडियो में, मदन जी भी हैं, हरभजन सिंह हैं, गावस्कर हैं, सुरेश रैना भी हैं, लेकिन पॉइंट ये आ जाता है कि पर्थ में ऐसी कंडीशंस क्या अलग हो जाती है जहां पर आपको लगता है कि यार इस मैच को हमें डिफरेंटली खेलना है।
पर्थ में अभी अगर हम सिचुएशन देखें सर, सिडनी के कंपैरेटिवली यहाँ पे मौसम ठंडा है, हवा चल रही है। हमने पिछले मैचेस में देखा है बॉल स्विंग ज्यादा होती है। अब अगर इस सिचुएशन में केएल राहुल स्ट्रगल कर रहे हैं तो हो सकता है कि TEAM India आज प्लान करे कि ऋषभ को डालते हैं।
बट केएल राहुल खेल रहे हैं, केएल राहुल के बारे में कल पूछा गया था। अच्छा हाँ जी,
ऋषभ पंत को लेना चाहिए। ऋषभ पंत ऑस्ट्रेलिया में बहुत बढ़िया खेलता है। ऑस्ट्रेलियन कंडीशन में Rishabh Pant is good opener. KL Rahul को बहुत सारे चांसेस मिले और केएल राहुल हमेशा रडार के नीचे चले जाते हैं। वो नहीं खेलते तो भी उनकी कोई बात नहीं करता है। कोहली पे जितना प्रेशर है, कोहली और ऋषभ पंत बड़े मैच के बड़े प्लेयर है और नाम तभी बनता है जब बड़े मैच में खेलते हो, तो ऋषभ पंत को खेलना चाहिए।
महान मेरा भारत महान, मेरा भारत महान, मेरा।
ये सिर्फ इतना कह रही है मेरा भारत महान, लेकिन श्वेता ये मैच वर्ल्ड कप के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है। आपने पिछले संडे जो इंडिया पाकिस्तान का मैच था उसके बाद ये मैच है। अब तक आप देखिए मैचेस बड़े वन साइडेड हुए हैं, बरसात से धुले हैं, तो इस वर्ल्ड कप को जो बूस्ट चाहिए वो इस मैच से मिलेगा। सेकेंडली, आप न सिर्फ आज सेमीफाइनल में अपनी टिकट पक्की कर सकते हैं, अगर आज जीतता है इंडिया तो इस ग्रुप को टॉप भी कर सकता है, because ये ना भूले पाकिस्तान 2 मैच हार चुका है, साउथ अफ्रीका एक मैच उनका धुल चुका है। सो ये मैच जीत के एक तो आप ये मैसेज भेजते हैं दुनिया में, कंडीशंस जैसी मर्जी हो हम जीतने वाले। गेंदबाजी है इंडिया के पास, सवाल वही आ जाता है कि यहां पर आप बैटिंग किस तरह से करते हैं। थोड़ा उधर चलते हैं, आइए मैं उधर हिमांशु वो दिखाइए, वो लोग ट्रेन स्टेशन से आ रहे हैं।
जिस तरफ आप देखेंगे सिर्फ और सिर्फ जो है वो इंडिया के ही मतलब श्वेता आपको फैंस दिखेंगे। थोड़ी देर पहले जब हम ये शो शुरू करने वाले थे तो मुझे 7 या 8 वो देखिए वो शायद वहां पर है, साउथ अफ्रीकन फैंस भी नजर आए थे।
पूर्ण इसका नतीजा होने वाला है, लेकिन एडवांटेज किसका देख रहे हैं?
लेकिन जिस तरफ आप जाएंगे।
और यही सवाल मैं हरभजन आपसे और सनी भाई आपसे जानना चाहती हूं। भज्जी पहले आप।
हाँ बिल्कुल, देखिए ये टीम मुझे लगता है कि सबसे स्ट्रांग टीम है हमारे, अगर ग्रुप की बात करें, भारत के ग्रुप की बात करें तो सबसे स्ट्रांग टीम इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि पेस इनके पास अच्छी है, इन विकेटों पे इनकी बल्लेबाजी अच्छी है। पाकिस्तान इंडिया का मुकाबला देखिए, हमेशा हम सब बेसब्री से इंतजार करते हैं और वो मुकाबले में लेकिन इंडियन टीम आगे थी। पहले ही मुझे लग रहा था कि ऑन पेपर्स हमारी टीम उनसे बहुत बेहतर थी। यस, पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा फाइट करवाया था उस मैच में, जीतते जीतते रह भी गए। भारत ने बहुत तगड़ा मैच जीता, पर ये मैच मेरे नजरिए से इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये पर्थ में मैच है, सामने पेस बॉलिंग जो साउथ अफ्रीका की है वो बहुत तगड़ी है और यहाँ पे मुकाबला होगा उनके फास्ट बॉलरों का हमारे बल्लेबाजों के सामने जो इन फॉर्म है, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव। और अगर हमारी बल्लेबाजी यहाँ पे चल गई तो फिर मुझे लगता है वारे न्यारे हैं, हमारी बॉलिंग तो काम कर जाएगी यहाँ पे।
सनी भाई, आपके हिसाब से किसका एडवांटेज, किसको एडवांटेज है?
बड़ी अहम मैच है, बड़ी अहम मैच इसलिए क्योंकि भारतीय टीम ने पहले दो मैचेस तो जीत लिए और जो एक विनिंग रिदम बनता है, एक विनिंग का मोमेंटम बनता है, वो मुझे लगता है कि उसको निभाने के लिए आपको ये मैच भी जीतनी होगी। अगर आप साउथ अफ्रीका को मारते, क्योंकि देखिए जब ग्रुप के टीम्स के नाम बाहर आए थे तब सब लोगों ने देखा और कहा कि ये दो मैचेस है पाकिस्तान के खिलाफ और साउथ अफ्रीका के खिलाफ, वो दो बड़ी दिलचस्प मैच होंगी, कठिन मैच होंगी। पाकिस्तान को तो भारतीय टीम ने हरा दिया है, अगर साउथ अफ्रीका को हरा देंगे तो आगे जाकर भी जो भी किसी के साथ भी अगर खेलना है उसके लिए आत्मविश्वास तो जरूर बढ़ेगा।
मदन जी, टेक्निकली नेदरलैंड से हम जीतेंगे ये हम फॉर ग्रांटेड मानकर चल रहे थे, पाकिस्तान को हराया है, लेकिन दबदबा अगर अपना दिखाना है और अपना स्ट्रेंथ दिखाना है और अपनी दावेदारी दिखानी है तो आपको दक्षिण अफ्रीका को हराना है। ऐसे में विनिंग कॉम्बिनेशन कितना बड़ा हो जाता है? ये देखिए, टीम में कम से कम दो बदलाव की जगह समझ में आ रही है, पर विनिंग कॉम्बिनेशन को नहीं छेड़ना कितनी बड़ी वजह हो सकती
देखिए, विनिंग कॉम्बिनेशन को छेड़ना तो नहीं चाहिए। जैसे आपने कहा कि विनिंग कॉम्बिनेशन को मोस्टली हमने देखा है कि जो विनिंग कॉम्बिनेशन को ही खिलाते हैं, पर ये विकेट अलग है, कंडीशन अलग है। तो मैं समझता हूं कि जो जब भी आप टीम पिक करें तो वो अकॉर्डिंग टू the condition आप पिक कर सकते हैं। तो जो हम बात कर रहे हैं इस विकेट्स की, तो इसमें
है? अकॉर्डिंग टू the condition और according to opposition also.
Opposition also, क्योंकि आपको चाहिए, आपको एक एक्स्ट्रा बैट्समैन इसलिए कह रहे हैं सनी और हरभजन कह रहे हैं ताकि अपनी बैटिंग जो ऋषभ पंत, हाँ वो दीपक हुड्डा, वैसा तो सुनील जी कह रहे थे कि दीपक हुड्डा को खिलाना चाहिए, मैंने कहा ऋषभ पंत को खिलाना चाहिए, क्योंकि मैं समझता हूँ कि Rishabh Pant better batsman than anybody, मतलब बहुत ही जबरदस्त बैट्समैन है।
हाँ हाँ, और वो एक्स्ट्रा बैट्समैन कौन हो? ऋषभ, दीपक हुड्डा नहीं? बॉल भी कर लेता है। हाँ हाँ हाँ, हम्म
अब अगर वो उसको सोचते हैं एज ए ऑलराउंडर दीपक हुड्डा के बीच में आके 2-3 ओवर कर देगा, वो अलग बात हो जाती है।
हम्म
पर अभी विक्रांत ने जो न्यूज दी है कि रात को उन्होंने प्रैक्टिस की है फिर आके, तो इसका मतलब टीम मैनेजमेंट नॉन स्टॉप किए जाए।
हम्म हम्म, हाँ हाँ एग्जैक्टली, कि मतलब वो नॉन स्टॉप किए जा रहे हैं प्रैक्टिस, तो ये तो अच्छा सिग्नल हो सकता है।
और एक और बात श्वेता क्या है कि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में अच्छा किया हुआ है, ऋषभ पंत ने, उन्होंने 100 किया हुआ है।
हाँ
अब मैं यहां पर क्या ही बोलूं, यहां पर देखिए ये पहले ये जीत बाद में होती है, जश्न पहले मनाया जाता है, लेकिन बड़ा मुकाबला है श्वेता, जैसे हम सब जानते हैं।
विक्रांत साहब,
और साउथ अफ्रीका की टीम बुरी नहीं है। एक महीना पहले मुझे भी लगता था कि साउथ अफ्रीका शायद डार्क हॉर्सेस है, भारत में वो हार के आए हैं। और सबसे बड़ी बात होती है कभी कभी ना आपको मनोवैज्ञानिक तौर पर यह लगता है कि हालिया रिजल्ट जो है वो इंडिया के फेवर में था। भाई आपने घर में तो उनको हराया ही हराया था, घर में तो हराया था उनको। अब South Africa man to man in conditions में अच्छी टीम, बट जो टेम्बा बवुमा की थोड़ी देर पहले बात हो रही थी ना कि वो उनके कप्तान, वही उनकी कमजोरी है। आज साउथ अफ्रीका इस दबाव में होगा कि अगर हम हार गए और पाकिस्तान से हार गए तो वर्ल्ड कप से बाहर हो सकते हैं। और मेरा ये मानना है कि असली साउथ अफ्रीका का इम्तिहान तभी होता है जब they are up against odds है। इंडिया पे इतना दबाव नहीं है, मेरा ये मानना है। India is safe, India is assured. India को इस चीज का अंदाजा है कि खुदा ना खास्ता अगर ये मैच का नतीजा ना भी जाए हम तब भी सेमीफाइनल में जाएंगे, बट साउथ अफ्रीका नहीं है। और ये पिछली बार आपने पाकिस्तान में भी देखा ना, फियर ऑफ फेलियर क्या चीज है यार, अगर आज हार गए तो क्या होगा। वो देखिए वहां से ट्रेन स्टेशन से अभी भी इंडियन फैंस आ रहे हैं। और मैं सिर्फ इतना आपको बता दूं कि पाकिस्तानी फैंस जो है थोड़ी देर पहले मुझे कई मिले थे, जी कई मुझे ऐसे मिले जो अपना अंदर मैच नहीं देख रहे हैं, वो कह रहे हैं यार कि हम ना हिंदुस्तान को ही चीयर कर दें। ये these are unprecedented scenes, क्योंकि इंडिया ने जो मैच शुरुआत किया, जो मोमेंटम किया, वो आज इंपॉर्टेंट है। शायद सेमीफाइनल आपको लेकर कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको अगर जीत चाहिए, ए आप टॉप करना चाहेंगे, बी आप मोमेंटम भी रखना चाहेंगे ना। वर्ल्ड कप, ये T20 world cup में खास चीज ये होती है कि फॉर्मेट छोटा है। <clears throat> जो 50 ओवर का वर्ल्ड कप है वो फॉर्मेट बड़ा होता है, 45-50 दिन चलता है। आप शुरू करते हैं, थोड़ा डिप भी करते हैं, वापस आ सकते हैं। यहां पर अगर आपने डिप किया, आप गए, तो मोमेंटम मैच दर मैच आपको इंप्रूव करना है। In fact Indian team has been confident, मतलब आप इंडिया की टीम काफी कॉन्फिडेंट रही है। कॉन्फिडेंट कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए, उनको कहा गया कि जी साउथ अफ्रीकन तेज गेंदबाज नौकी ने आपको चैलेंज किया है, तो उन्होंने कहा यार वो चैलेंज करने के लिए आए हैं।
पिछले मैच में जो पाकिस्तान की हार हुई है इन कंडीशंस में, I think उससे दोनों टीमों ने सबक लेना है। कभी कभी you get carried away, ये देखते हुए कि यार ये कंडीशंस ऐसी है, यहाँ पे बाउंस थोड़ा ज्यादा होता है, बाउंस ज्यादा होता है, आपकी पिटाई भी ज्यादा होती है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा अलग तरह की क्रिकेट खेलनी होती है। I think Virat ने ना एक टेम्पलेट बड़ा अच्छा सेट किया है
मेलबर्न में भी आप मिले थे, कैसे हो?
जी, यहाँ पर भी जिताएंगे जैसे मेलबर्न पे जिताया था जी।
मेलबर्न में भी साथ में थे और हमने प्रेडिक्ट किया था कि साथ
सर काम मैं कर लूं साथ साथ अगर आपका, तो मैं ये कह रहा था कि विराट ने जो बैटिंग का टेम्पलेट किया है वो बड़ा सही है कि वो अभी भी वो अंदाज आराम से रिस्क फ्री क्रिकेट शुरू करते हैं, लेकिन लास्ट में वो पीक अच्छा करते हैं। यहां पर I think ये चीज चलेगी, आपको शुरू में रन नहीं मिलेंगे। फॉर ऑल you know हो सकता है केएल राहुल का मैच हो जाए, बैकफुट पे अच्छी क्रिकेट खेलने वाला बैट्समैन इस विकेट पे रन बनाता है। यहां पर आपको जिस चीज से बचना है वो है साउथ अफ्रीका के तेज गेंदबाज जो है वो लंबी हाइट वाले हैं, स्पेशली आज मार्को यानसन को खिलाएंगे। A left arm fast bowler की कमजोरी इंडिया के बल्लेबाजों की है, दूसरा उनकी हाइट है 6 फुट 8 इंच। अब 6 फुट 8 इंच का अगर ऊपर से बॉल फेंकेगा उसको अतिरिक्त बाउंस मिलना ही मिलना है, बट कभी कभी अतिरिक्त बाउंस में
ये बताइए कि ये भी बातचीत चल रही थी कि क्या साउथ अफ्रीका अपने सिर्फ पेसर्स के साथ उतरे, ऐसा मुमकिन है क्या? ये चर्चा भी चल रही थी, क्या ये मुमकिन है कि वो सिर्फ अपने पेसर्स के साथ उतरे?
नहीं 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 सर, मैं थोड़ा काम कर रहा हूं, अगर आप बुरा ना माने तो। नहीं श्वेता, ऐसा नहीं होगा क्योंकि सिकंदर रजा ने उस दिन जिम्बाब्वे के लिए विकेटें ली ना स्पिनर ने, अभी देखिए शादाब ने विकेटें ली हैं।
हाँ
तो मेरा तो ये मानना है कि इस तरह की विकेट पर स्पिनर का रोल ज्यादा होता है। इनफैक्ट यहीं पर आपकी एक कप्तान की सोच का इम्तिहान है। मैं तो बल्कि ये सोच रहा हूं जिस तरह साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज हैं, क्यों नहीं आप अश्विन से नया बॉल डलवा दें? हालांकि ऐसा होगा नहीं, आप डलवा दीजिए, आप वो चीज कीजिए which is out of the box. और स्पिनर को चूंकि यहां पर एक एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, टर्न नहीं मिलेगा। मेरा तो ये मानना है कि Shadab right arm leg spinner ने दोनों मैच में अच्छा बॉल डाला। आप यूजी चहल को क्यों नहीं खिलाते? आप सारा साल यूजी चहल को खिलाते रहे आपने, लेकिन वर्ल्ड कप से ठीक पहले उनको बाहर कर दिया। इस विकेट पे he could be more useful. पर टीम कहती है कि अश्विन क्या करते हैं जी, एक तो मैचअप है लेफ्ट हैंडेड बल्लेबाजों के सामने, दूसरा जी वो बैटिंग कर लेते हैं। बट अब यहां पर आ जाती है बात रोहित किसका किस तरह से फायदा उठाते हैं। दिनेश कार्तिक के साथ इस टीम ने पंट लिया, अब दिनेश कार्तिक भी क्या करेंगे इस बड़े मैच में? मुझे थोड़ा सा डर है अगर, तो वो ये है कि भारत की बैटिंग कहीं ज्यादा टेल जो है वो थोड़ी लंबी ज्यादा हो गई है। सो टेल को ठीक करने के लिए आज अगर आप एक स्पिनर ड्रॉप कर दें, एक अतिरिक्त बैट्समैन खिला लें, एक अतिरिक्त बैट्समैन खिलाने में क्या होता है कि आप 7 बल्लेबाजों के साथ जाएं, you never know, आपको यहां पर एक अतिरिक्त बल्लेबाज की जरूरत पड़ेगी।
हाँ।
आप कुछ कह रहे थे?
मैं यही कहना चाह रहा था कि ये एक बाउंसी पिच है और इंडिया को बहुत सोच समझ के खेलना होगा, क्योंकि साउथ अफ्रीका के बॉलर्स जिपी है और खास करके केएल राहुल 360 डिग्री, सूर्या और विराट का दिन रहेगा।